दोस्तों कहते हैं वक्त नाजुक है संभल कर रहिए, वक्त नाजुक है संभल कर रहिए, ये युद्ध थोड़ा अलग है, अलग अलग रह कर लड़िए। नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त नवीन, एक बार फिर से स्वागत करता हूं Kosi Study यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में DElEd BEd entrance exam 2020 को टारगेट करने के लिए फिजिक्स से दूसरा वीडियो लेकर के आए हैं जो आपका आशीष पब्लिकेशन से रहने वाला है। इससे पहले पहला वीडियो हम क्लियर कर चुके हैं, अगर आपने पीछे वाले वीडियो को नहीं देखे हैं तो ज़रूर जा कर के देख लीजिएगा। और इससे पहले स्पार्क पब्लिकेशन से हम आप लोगों को 10 सेट क्लियर करवा चुके हैं, तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। इसमें एक सेट हम आप लोगों को और करवाएंगे स्पार्क पब्लिकेशन से, तो ग्यारह सेट आपका ये हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों स्पार्क पब्लिकेशन से ही 15 सेट प्रैक्टिस और हैं करवाने वाले आगे, तो इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि इसमें आप लोगों को ऑल सब्जेक्ट मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ऑल सब्जेक्ट का क्वेश्चन मिलेगा। तो 15 सेट आप लोगों का आगे स्पार्क पब्लिकेशन से आने वाली है, तो थोड़ा सा आप लोगों को इंतजार करना पड़ेगा। तो पीछे वाले जो 10 सेट अपलोड हो चुका है उसको आप सभी ज़रूर देखिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी, ये देख सकते हैं ब्रेकिंग न्यूज, लॉकडाउन बढ़ाने पर सहमति, स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे, कृषि और उद्योग को राहत संभव हो पाएगी, जान भी रहेगा अब जहान भी रहेगा। दोस्तों इस तरह का सोच रहे हैं हम आप लोगों के सामने ब्रेकिंग न्यूज लाए, जो कि दिन भर की 10 बड़ी खबरों में से रहेगा। और आप लोगों का जो है अभी एग्जाम तो आने वाली है नहीं, क्योंकि बहुत टाइम लगेगा अभी, तो ऐसे में चैनल पर वीडियो बहुत ही कम चल रही है। अगर वीडियो अपलोड नहीं होगा चैनल पर तो चैनल कह सकते हैं बैठ जाएगा। चैनल जैसे ही ब्राउज फीचर से अलग होगा हो जाएगा तो हम कितना भी मेहनत कर लेंगे चैनल पर बेकार हो जाएगा। दो साल का मेहनत है, मैं नहीं चाहता हूं कि दो साल का मेहनत जो है बर्बाद चला जाए, इसलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि मैं इस पर चाह रहा हूं कि ब्रेकिंग न्यूज़ लाना, तो आप सभी सपोर्ट कीजिएगा और जो भी खबर होगी हम कोशिश करेंगे आप लोगों के सामने रखें। देखिए दोस्तों, ऐसा नहीं है कि मैं बहुत बड़ा एंकर हूं और आप लोगों के सामने न्यूज़ ला रहा हूं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी काम करने से होता है। हम अभी ट्राई कर रहे हैं, हम प्रयास कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि हम इसको सीखे भी, आप भी सीख सकते हैं, ये कोई गलत बात नहीं है, ना ही किसी भी तरह से गलत काम है। तो आप ऐसा नहीं कहिएगा सर आप जो है क्या बना रहे थे वीडियो और आप क्या बना रहे हैं। दोस्तों इस लॉकडाउन की स्थिति में चैनल को बर्बाद होने दे, ये आपके नज़र में भी ठीक नहीं रहेगा और मेरे नज़र से भी तो बिल्कुल भी ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि इस पर हम मेहनत करते हैं, हमको पता है कि कितना मेहनत करना पड़ता है। इसलिए मैं नहीं चाहता हूं कि किसी भी एंगल से चैनल बर्बाद चला जाए और चैनल बैठ जाए।
तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि मैं कल से जो है सुबह से इस टाइप का वीडियो अपलोड करूंगा सुबह में, और आप लोगों का जो सीरीज चल रहा है अभी शाम में टेस्ट सीरीज चल रहा है, ये आपका रेगुलर चलेगा, चलता ही रहेगा, ये कभी रुकेगा नहीं। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ आप लोगों को इस टाइप का वीडियो भी देखने को मिलेगा। अगर मुझे एक्सपीरियंस हो जाती है ब्रेकिंग न्यूज़ बनाने का तो आप लोगों के सामने हम ब्रेकिंग न्यूज़ भी लाएंगे, हमेशा की तरह लाते रहेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट ज़रूर है, आप सभी गलत कमेंट नहीं कीजिएगा कि ये आप क्या कर रहे हैं, क्या बना रहे थे, क्या कर रहे हैं। आप सभी भावनाओं को समझे, स्थिति को समझे। और दोस्तों बताना चाहेंगे कि जब भी थंबनेल हम अपलोड करेंगे तो थोड़ा क्लिक पेड थंबनेल होगा, ऐसा भयानक मतलब टाइप से लगेगा थंबनेल, लेकिन आप सभी गलत कमेंट नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर हम इस टाइप का अगर थंबनेल नहीं बनाएंगे तो कोई इस पर क्लिक नहीं करेगा। जानकारी जो भी देंगे वो हंड्रेड परसेंट श्योर रहेगा, लेकिन दोस्तों आपका ऊपर वाला थंबनेल थोड़ा भयानक टाइप से रहेगा, तो ऐसा नहीं कहिएगा कि आप फेक न्यूज़ दे रहे हैं या गलत न्यूज़ दे रहे हैं। गलत न्यूज़ कोई भी नहीं देता है, समझने में अगर फेर हो जाती है तभी आपको जो है उल्टा समझ में आ जाती है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के सामने इस तरह का वीडियो बनाए। मेरी आपसे रिक्वेस्ट यही रहेगी कि आप सभी हमें सपोर्ट कीजिएगा और आप लोगों को जो क्लास मिल रही है वो क्लास भी मिलती रहेगी, जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। कोई भी आपको रुपया पैसा की मांग हम नहीं किए हैं और नहीं करेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और आशीष पब्लिकेशन का जो ये Set Practice दूसरा है, जो कि आपका फिजिक्स चैप्टर, चैप्टर का है, तो ये वीडियो प्रतिदिन शाम सात बजे आती रहेगी और मॉर्निंग में आपका न्यूज़ आएगी। फर्स्ट नंबर के क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और हाँ दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ज़रा इस वीडियो को लाइक कीजिए। हमारे नए साथी हैं तो हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ घंटी दबाइए और ऑल पर क्लिक कीजिए, क्योंकि कभी-कभी वीडियो लेट से आती है तो उस समय आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और ये क्वेश्चन आपका होमवर्क के रूप में था, आपको जवाब देना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है जो आपका कल का क्वेश्चन था होमवर्क के रूप में। और ये क्वेश्चन है, न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबंधित जो बल है वो क्या होगा? सदैव एक, एक ही वस्तु पर लगे होने चाहिए या फिर भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे हो सकते हैं, या सदैव भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे होने चाहिए, या फिर कह सकते हैं संबंधित बल जो है इसका परिमाण बराबर होना आवश्यक नहीं है, परंतु उनकी दिशा एक समान होनी चाहिए। तो दोस्तों आप में से बहुत सारे जो है सही जवाब दिए इनका। जो न्यूटन के गति के तीसरा नियम है, क्रिया और प्रतिक्रिया से संबंधित बल है, वो ये कहता है कि सदैव भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे लगे होने चाहिए, ठीक ना। मतलब कह सकते हैं अगर मान लीजिए किसी भी वस्तु को हम धक्का देते हैं तो वो वस्तु भी क्या करेगा, मेरे ऊपर धक्का देगा, उतना ही बल से धक्का देगा जितना हम एफ इस साइड लगाएंगे उतना ही एफ से धक्का भी हमको मिलेगा। तो सदैव भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे होने चाहिए, ये जो है आपका सी सही जवाब हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, जब दो द्रव्यमानों के बीच की दूरी दोगुना हो और प्रत्येक द्रव्यमान को दोगुना कर दिया जाए तो उनके बीच ग्रेविटेशन फोर्स का वैल्यू क्या होगा? तो दोस्तों आप सभी को पता है ग्रेविटेशन फोर्स जो होता है वो होता है G into M one into M two बटे क्या होता है आर का स्क्वायर होता है, ठीक ना। तो जैसे ही कह, कह रहा है कि द्रव्यमान के बीच की दूरी को दोगुना किया जाए तो दूरी अभी आर है, जब आप टू are कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा चार आर स्क्वायर हो जाएगा। मतलब कि जहाँ आर था वहाँ पर आर स्क्वायर हो गया, तो मतलब चार से भाग हो गया। और द्रव्यमान को दोगुना कर दिया जाता है यानी कि एम वन को भी दोगुना एम टू को भी दोगुना, तो भी चार हो जाएगा, चार से चार कैंसिल हो जाएगा। कहने का मतलब क्या होगा कि अपरिवर्तित रहता है, डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, दो पिंडों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है? दो पिंडों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल जो है किस पर निर्भर नहीं करेगा? तो दोस्तों फोर्स इक्वल टू क्या होता है, G into M one into M two बटे आर स्क्वायर होता है, तो इसी पर डिपेंड करेगा, इसी पर डिपेंड करेगा। अब देखिए दोस्तों ऑप्शन में क्या है वो उसे देखिए। यहाँ पर कह रहा है गुरुत्वाकर्षण नियतांक पर, गुरुत्वाकर्षण नियतांक जो आपका जी जो है कैपिटल जी वो आपका गुरुत्वाकर्षण नियतांक हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए पिंडों के बीच की दूरी पर, पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल पर, पिंडों के बीच मध्य पर, पिंडों के बीच के मध्य पर। दोस्तों आप सबसे पहले कमेंट करके जवाब दीजिए कि इसका जवाब क्या होगा, हम आपको देंगे इसका जवाब। तो दोस्तों आप सभी जो इसका आंसर जो है सोच लिए होंगे। यहाँ पर जो दोस्तों इसका आंसर लिया है वो मैं आपको बता देता हूँ। पिंडों के बीच के मध्य पर, मध्य मतलब क्या, मध्य में तो कुछ दिया ही नहीं है, तो मध्य पर तो निर्भर करता है लेकिन मध्य के दूरी पर निर्भर करता है। तो आर अगर रहता या दूरी रहता, जैसे कि पिंडों के बीच की दूरी है, तो ये आपका सही होगा। गुरुत्वाकर्षण नियतांक पर भी निर्भर करता है, क्योंकि जी घटेगा बढ़ेगा तो ग्रेविटेशन फोर्स का भी बल जो है मतलब मान जो है वो भी घटेगा बढ़ेगा। डिस्टेंस पर भी निर्भर करेगा, गुणनफल पर भी निर्भर करेगा, क्योंकि M one into M two है, लेकिन आपका डी पर निर्भर नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपका ग्रेविटेशन से। आपको बताना है कैपिटल जी जो होता है गुरुत्वाकर्षण नियतांक, इसका वैल्यू क्या होता है, जी इक्वल टू। दोस्तों आप नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके होंगे six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति केजी स्क्वायर। तो दोस्तों आप इसके एसआई मात्रक को भी ध्यान में रखिए, क्योंकि एसआई मात्रक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपका बी सही जवाब हो जाएगा।
आगे है, निर्वात में स्वतंत्रता पूर्वक गिरते हुए सभी पिंडों की चाल समान होगी, का वेग समान होगा, का त्वरण समान होगा या उपर्युक्त सभी समान होंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, जब भी कोई वस्तु ऊपर से नीचे की ओर गिरती है तो उसकी जो है वेग क्या होगी, धीरे धीरे बढ़ेगी। We one था, we to होगा, we three होगा, इस तरह से वेग क्या होगा, बढ़ते जाएगा। वेग बढ़ेगा, चाल भी बढ़ेगा। इस तरह से दोस्तों त्वरण जो है उसका नहीं बढ़ेगा, त्वरण समान रहेगा। त्वरण हमेशा वही रहेगा, जो स्मॉल जी होता है 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, वो आपका हमेशा नियत रहेगा, इसलिए सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, विराम से मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समानुपाती होती है। विराम से यानी कि जो कोई वस्तु स्थिर है वहां से कोई वस्तु गिरेगी तो उसके द्वारा तय की गई दूरी जो होगी डी, यह जो है समानुपाती होती है। किसके समानुपाती होगा? वस्तु के द्रव्यमान की, वस्तु को गिरने में लगे कुल समय की, या फिर वस्तु के गिरने में लगे कुल समय के वर्ग के, या फिर गुरुत्वीय त्वरण के वर्ग के। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? देखिए दोस्तों, वस्तु गिरने में जो समय लगता है उसके वर्ग के समानुपाती होता है। क्या समानुपाती होता है? तो विराम से गिरती हुई वस्तु द्वारा तय की गई दूरी, तो दूरी आप सभी पढ़े ही होंगे, जिसे स्मॉल एस कहते हैं। स्मॉल एस इक्वल टू क्या होता है? U T plus half G T square होता है, ठीक ना। तो यहाँ पर देखिए जी टी स्क्वायर, तो यहाँ पर टी के समय में लिया गया है, सॉरी टी के संबंध में लिया गया है, एम तो द्रव्यमान तो है नहीं, ठीक ना। तो टी क्या है यहाँ पर, स्क्वायर है, तो जी टी स्क्वायर, तो टी के वर्ग के समानुपाती या कह सकते हैं लगे समय के बराबर होगा या फिर समानुपाती होगा, बराबर नहीं समानुपाती होगा। तो सी आपका सही जवाब हो जाएगा। कार्य का केवल परिमाण होता है, केवल दिशा होता है, परिणा परिमाण और दिशा दोनों होती है, न तो परिमाण होता है और न ही दिशा होती है। क्या होगा दोस्तों? आप सदिश और अदिश पढ़े ही होंगे, ठीक ना। सदिश और अदिश में पढ़े ही होंगे आप। कार्य, कार्य में क्या होता है? केवल और केवल परिमाण होता है, इसलिए ये आपका क्या है, अदिश राशि है। तो आपका ए सही जवाब हो जाएगा। जूल का ऐसा मात्रक क्या होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जा चुका है। आप सभी थोड़ा कोशिश कीजिएगा, फास्ट कमेंट करें। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को जो लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर दीजिए। फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि बहुत कम व्यूज आती है, इससे हम बहुत डिमोटिवेट हो चुके हैं। आप सभी के लिए इतना मेहनत करते हैं, लेकिन आप सभी कुछ भी नहीं करते हैं। इसके बदले में आपको तीन काम बोलते हैं करने के लिए। पहला तो वीडियो को लाइक कीजिए, दूसरा शेयर कीजिए, उसके बाद नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं करना है तो भी सही है, लेकिन शेयर ज़रूर कीजिए।
दोस्तों जूल एसआई मात्रक होता है, किसका एसआई मात्रक होता है? जिसका भी ऑप्शन आ रहा है कार्य और ऊर्जा का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, कार्य और ऊर्जा दोनों का। देखिए दोस्तों ऊर्जा जो होती है, जो ऊर्जा जो होती है वो W जो है E के बराबर ही होता है, एनर्जी के बराबर ही होता है, ठीक है ना। ध्यान में रखिए, किए गए कार्य ही ऊर्जा कहलाती है। तो ये आपका W इक्वल टू ई हो जाएगा, यानी कि B सही जवाब। किसी गतिशील वस्तु का वेग आधा करने से उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? किसी गतिशील वस्तु का वेग आप आधा कर देंगे तो क्या होगा, गतिशील उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? दोस्तों यहाँ पर देखिए संकेत दिया गया है, संकेत ऊर्जा संकेत में जो है आप सभी देख सकते हैं। पहला टाइम पहला टाइम क्या था आपका कि E equal to half M V square, half M V square, ठीक ना। बाद में क्या किया गया, जब v को आधा कर दिया गया तो ये क्या, v का तो स्क्वायर है, तो इसका मतलब वन बाय फोर, एक चौथाई हो जाएगा। कहने का मतलब d आपका सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी समझ रहे होंगे। वायु में ध्वनि तरंगें होती है, अनुप्रस्थ होती है, अनुदैर्ध्य होती है, कभी अनुप्रस्थ कभी अनुदैर्ध्य, या फिर अंशतः अनुदैर्ध्य अंशतः अनुप्रस्थ होती है। क्या होगा फ्रेंड्स, इसका सही जवाब दीजिए। बहुत ही वीडियो लॉन्ग बन जाती थी पहले तो बहुत ही बोरिंग भी लगता था, इसलिए अब कोशिश कर रहे हैं आधा घंटा से ज़्यादा का वीडियो नहीं बने। और आप सभी सपोर्ट कीजिएगा उस वीडियो के लिए, ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए, ठीक ना। सुबह में आपका ब्रेकिंग न्यूज़ रेगुलर रूप से आएगी, आप सभी ज़रूर देखिएगा। और जहाँ भी गलती होगी आप कमेंट कर सकते हैं। आ, मैं पहली बार मतलब कि प्रैक्टिस करूँगा तो थोड़ा बहुत गलती होगी ही होगी, तो कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मतलब कि कह सकते हैं पहली बार है तो सीखते सीखते सीखेंगे, तो कोई भी इंसान पहले सीख कर ही नहीं आता है, करने से ही होता है। इसलिए आप सभी सपोर्ट कीजिएगा। अगर हम करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से करेंगे और कर सकते हैं, केवल और केवल आपका सपोर्ट चाहिए। दोस्तों देखिए, वायु में ध्वनि तरंगें होती है, अनुदैर्ध्य तरंग होती है। ध्यान में रखिए, हमेशा अनुदैर्ध्य तरंग होती है। एक अनुदैर्ध्य तरंग की रचना, एक अनुदैर्ध्य तरंग की रचना केवल सम, एक संपीड़न होती है। आगे आपका ऑप्शन है केवल एक विरलन होती है, या फिर एक संपीड़न और एक, एक संपीड़न और विरलन हो, होती है, विरलन से होती है, या फिर एक श्रृंग एक गर्त होती है। क्या होगा फ्रेंड्स, इसका सही जवाब दीजिए। देखिए दोस्तों, आपका क्वेश्चन था एक अनुदैर्ध्य तरंग की रचना क्या होती है, एक अनुदैर्ध्य तरंग की रचना क्या होती है। दोस्तों ध्यान में रखिए, हमेशा एक अनुदैर्ध्य तरंग की रचना जो होती है वो हमेशा जो है एक संपिंडन और विरलन से होती है। तो ध्यान में रखिए, संपिंडन और विरलन हमेशा होगी अनुदैर्ध्य तरंग में। आगे है, अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न की जा सकती है केवल ठोस में, केवल द्रव में, केवल गैस में, या फिर ठोस द्रव गैस तीनों में। क्या होगा? एक अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न की जा सकती है, किसमें उत्पन्न की जा सकती है अनुदैर्ध्य तरंग? जो भी ले रहे हैं ठोस द्रव गैस तीनों, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा डी। आगे है, अनुप्रस्थ तरंग गति क्या है? केवल श्रृंग के रूप में होती है, केवल गर्त के रूप में, श्रृंग और गर्त दोनों, या फिर संपिंडन और विरलन दोनों में होती है। दोस्तों इससे पहले इसका अपोजिट क्वेश्चन आ चुका था और आपको बता दें अनुप्रस्थ तरंग जो है श्रृंग और गर्त के रूप में होती है। और दोस्तों आपका अनुदैर्ध्य तरंग जो है वो संपिंडन और विरलन से रचना होती है। तो ध्यान में रखिए इस बात को। समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट और बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, अनंत होती है। समतल, ये समतल दर्पण की फोकस दूरी अनंत होती है। फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में संबंध क्या है? तो दोस्तों आप सभी पढ़े होंगे, F equal to R by two होता है। एफ इक्वल टू क्या होता है? आर बाय टू होता है। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? बिल्कुल ए आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे है, उत्तल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब का आवर्धन क्या होगा? उत्तल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब का आवर्धन क्या होगा? एक से कम या फिर शून्य या एक या फिर एक से अधिक, क्या होगा फ्रेंड्स? इसका जवाब आप सभी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। वैसे इसका जो है एक से कम होगा, ठीक ना। उत्तल दर्पण की आवर्धन क्षमता जो होती है हमेशा एक से कम होती है, ए सही जवाब होगा। आगे है, किस दर्पण में हमेशा वस्तु का प्रतिबिंब काल्पनिक और आभासी रूप में उससे छोटा बनता है? क्या होगा फ्रेंड्स? काल्पनिक और आभासी रूप में वस्तु से छोटा बनेगा। देखिए दोस्तों, इसका जो है हम आप लोगों को प्रैक्टिस करवा चुके हैं। उत्तल दर्पण है जिसमें कि हमेशा काल्पनिक और आभासी जो है ये कुछ मिटा हुआ है और उससे छोटा बनता है उत्तल दर्पण में, याद रखिए। आगे है, किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, यानी कि किसी वस्तु का अवतल दर्पण में बना प्रतिबिंब आभासी सीधा वस्तु से बड़ा पाया गया तो वस्तु की स्थिति क्या होगी? दोस्तों इस कंडीशन में हम आपको स्थिति बहुत बार बता चुके हैं। जैसे ही ये मान ली कि ये फोकस से होकर गुजरेगी, जब भी यहाँ पर देखिए दोस्तों वस्तु से बड़ा बनेगा, क्या बनेगा? वस्तु से बड़ा बनने की बात करेगा तो वस्तु जो होगा जब तक जो है कह सकते हैं फोकस के अंदर नहीं रहेगा तब तक बड़ा नहीं बनेगा, क्योंकि जब वक्रता केंद्र पर होती है तो वक्रता केंद्र के बराबर बनती है और वस्तु को जैसे ही इधर लाते हैं तो प्रतिबिंब इधर बनता है। जब वस्तु यहाँ पर अंदर आ जाती है तो प्रतिबिंब और बड़ा बनने लगता है। इसका मतलब है फोकस और ध्रुव के बीच अगर वस्तु रहेगा ना तो प्रतिबिंब सबसे बड़ा बनेगा। तो यहाँ पर जो है देखिए ऑप्शन में क्या है, ध्रुव और फोकस के बीच, तो डी आपका सही जवाब हो जाएगा अवतल दर्पण में। ध्यान रखिए, किसी पदार्थ के लिए नाभिकीय संलयन के लिए आवश्यक ताप होनी चाहिए। अगर कोई नाभिकीय संलयन होना है तो उसके लिए कम से कम आवश्यक तापमान कितना होना चाहिए? 10 केल्विन, 100 केल्विन, 10 पर पावर 4 केल्विन, 10 पर पावर 7 केल्विन। काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। ऐसा नहीं कहेगा कि केवल और केवल आसान से आसान क्वेश्चन लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन में भी देख लीजिएगा आप लोग कि सिंपल सिंपल क्वेश्चन ही पूछा जाता है। ऐसा नहीं है कि हार्ड क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन हम लोग एडवांस लेवल के तैयारी करने के चक्कर में सिलेबस को भूल करके तैयारी करने लग जाते हैं, जिसके कारण एग्जाम में क्वेश्चन छूटता है और बोलते हैं कि कहाँ से क्वेश्चन आता है भाई। तो आप सभी इस पर थोड़ा ध्यान जरूर दीजिए। दस पर पावर सात केल्विन जब तक रहेगा तब तक जो है मतलब कि इससे ज़्यादा ही रहना चाहिए, कम नहीं रहना चाहिए। तो आवश्यक ताप होना चाहिए दस पर पावर सात केल्विन नाभिकीय संलयन के लिए। आगे है नाभिकीय रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? मंदक के रूप में। तो दोस्तों आप सभी पढ़े ही होंगे, मंदक के रूप में जो है प्रयोग किया जाता है और टेंथ क्लास में आप सभी जो है पढ़े होंगे। मृदुलक, शीतलक, नियंत्रक छड़ या फिर रिएक्टर कोर, क्या यूज किया जाता है? क्या यूज किया जाता है दोस्तों? जब भी नाभिकीय संलयन होती है, जब भी नाभिकीय संलयन या फिर विखंडन होती है, उसमें जो होता है क्या है कि नियंत्रित की जाती है, नियंत्रित की जाती है जिससे कि बिजली बिजली उत्पादित की जाती है। लेकिन जो परमाणु बम होता है उस पर नियंत्रण नहीं की जाती है। तो नियंत्रित की जाती है बिजली उत्पादन जब होना होता है तब, तो उसमें नियंत्रित छड़ घुसाया जाता है जो कि ब्रोमीन का होता है शायद, ठीक ना। तो ब्रोमीन की छड़ जो घुसाई जाती है तो वो क्या करता है, विस्फोट जो होता है उसको नियंत्रित करता है। तो U ninety two, U ninety two, two thirty five पर जब मंद वेग, मंद वेग वाले न्यूट्रॉन से प्रहार किया जाता है तो ये जो है कई प्रकार के टुकड़ा मतलब निर्माण करता है, साथ ही साथ ऊर्जा का भी निर्माण करता है, वो सब आप सभी को पता ही है। नवीकरणीय कौन जो है ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है, बताइए। नवीकरणीय स्रोत पूछा गया है दोस्तों, जिसको जो है आप दोबारा यूज कर सकते हैं, ऐसा कह सकते हैं, या फिर कह सकते हैं जो हमारे जैव प्रकृति द्वारा प्राप्त होता है।
नवीकरणीय स्रोत मतलब यही होगा कि जिसे हम जो है बार बार उपयोग कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। जैसे कि हो गया लकड़ी, लकड़ी को अगर हम जलाएंगे तो कोयला बनेगा, फिर से कोयला को जलाएंगे तो भी एक बार हम और उपयोग कर सकते हैं। लेकिन कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस को जब एक बार यूज कर लिया जाता है तो दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं। तो आपका जो है यहाँ पर बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है सौर पैनल बनाया जाता है, सौर पैनल बनाया जाता है अनेक सौर कुकरों के संयोजित कर, अनेक सौर सेलों को संयोजित कर, सौर सेल उष्मकों को संयोजित कर, सौर केंद्रकों को संयोजित कर। काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है। सौर सोलर कुकर जो हम लोग, सोलर कुकर नहीं, सौर पैनल जो बनाते हैं, जिससे हम लोग कह सकते हैं ताप से विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं, उसमें क्या होता है, छोटा छोटा सेल को संयोजित किया जाता है। देखते होंगे आपकी गोला गोला टाइप से इतना बड़ा बड़ा रहता है, या फिर चौखुटा भी रहता है, आयत जैसा रहता है, या फिर वर्ग जैसा भी रहता है। तो इन सभी को जो है एक दूसरे से संयोजित की जाती है, ठीक ना, संयोजित की जाती है। इसका मतलब ये अनेक छोटे छोटे सौर सेलों को संयोजित करके एक बड़ा सौर सेल बनाया जाता है। तो बी सही जवाब होगा। पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? अगर आपको मान ली कि पवन ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा प्राप्त करनी है तो पवन चक्की में, पवन चक्की के लिए कम से कम कितनी स्पीड होनी चाहिए हवा की? दोस्तों 15 किलोमीटर प्रति घंटा कम से कम स्पीड होनी चाहिए हवा की, तभी विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। आगे है बॉक्स प्रकार के सौर कुकर, उसके ऊपरी भाग में कांच के ढक्कन देने का कारण क्या है? बॉक्स प्रकार के सौर कुकर के ऊपरी भाग में कांच के ढक्कन देने का क्या कारण है? जो सौर कुकर होता है तो वहाँ पर क्या करते हैं, कांच का ढक्कन लगाते हैं, मतलब कि शीशा, ठीक ना, शीशा का ढक्कन लगाते हैं। आपको बताना है क्यों, क्यों डालते हैं। दोस्तों समझ लीजिए, कांच का ये सॉरी कुकर जो जब भी यूज होता है सौर कुकर, उसमें क्या होता है कि सूर्य के प्रकाश को जो विभिन्न दिशाओं से आ रही, एक दिशा तो एक ही होती है, तो विभिन्न जगहों पर जो प्रकाश की किरण आती है, इन सभी प्रकाश की किरणों को एक जगह एक जगह फोकस किया जाता है, जिससे कि वो भाग गर्म कर सके, और जैसे ही गर्म होती है तभी सौर कुकर काम भी करता है। तो यहाँ पर देख लीजिए कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है। तो आप देख रहे हैं विकिरण उष्मा, विकिरण द्वारा उष्मा हानि को कम करने के लिए, मतलब कि क्षति नहीं हो पाए, ज़्यादा से ज़्यादा उष्मा एक जगह एकत्रित की जा सके, इसलिए जो है ढक्कन देते हैं कांच का।
और दोस्तों ढक्कन कांच का देते हैं जिससे कि आर पार जो है सूर्य की प्रकाश चली जाए। अगर मान लीजिए कि ढक्कन कांच का नहीं देंगे, लोहा का दे देंगे तो धूप तो ऊपर ही रह जाएगा, वो कुकर के अंदर जाएगा भी नहीं। आगे है, यदि गति करने के लिए स्वतंत्र एक केजी द्रव्यमान की किसी वस्तु पर एक न्यूटन का बल लगाया जाए तो क्या होगा, कितना चाल से वो गति करेगा। अगर एक स्वतंत्र वस्तु है, स्वतंत्र रूप से गति कराना है तो एक केजी द्रव्यमान वाला वस्तु है, एक न्यूटन का बल लगाया जाए तो क्या होगा। तो दोस्तों F इक्वल टू क्या होता है, एम ए होता है, द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो दोस्तों आपको ए निकालना है तो F बटे एम हो जाएगा, दोनों एक एक है, इसका मतलब ए भी एक ही होगा। कहने का मतलब एक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर त्वरण से वो गतिशील होगा। तो डी आपका सही जवाब हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, थोड़ा बहुत लॉजिक लगाइएगा तो सब का सब बन जाएगा। गति करने के लिए स्वतंत्र किसी वस्तु पर कोई बल लगाया गया है, ठीक ना, स्वतंत्र रूप से किसी वस्तु पर बल लगा रहे हैं, ये कोई कांच की सिल्ली है, हम इस पर एफ फोर्स लगा रहे हैं। यदि बल का परिमाण तथा वस्तु का द्रव्यमान ज्ञात है, यानी कि एफ मालूम है और एम भी हमको मालूम है, तो बताना है न्यूटन की गति के दूसरे नियम की सहायता से हम वस्तु का भार ज्ञात कर सकते हैं, वस्तु की चाल ज्ञात कर सकते हैं, वस्तु का त्वरण ज्ञात कर सकते हैं या वस्तु की स्थिति ज्ञात कर सकते हैं। क्या ज्ञात कर सकते हैं दोस्तों? देखिए दोस्तों, न्यूटन की गति का दूसरा नियम F equal to M A, कहने का मतलब जब F मालूम होगा, M मालूम होगा तो आप A निकाल पाएगा। A क्या है आपका त्वरण है, तो वस्तु की जो कह सकते हैं त्वरण ज्ञात कर सकते हैं। सी सही जवाब होगा। आगे है, कोई अचर बल 0.8 केजी द्रव्यमान के पिंडों में इतना त्वरण उत्पन्न करता है, तो बताना है बल का मान क्या होगा। तो F इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम ए हो जाएगा। तो आप सभी इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, एट सिक्स जा फोर्टी एट, इसका मतलब फोर्टी एट तो होगा, एक दशमलव यहाँ, एक दशमलव यहाँ, दो दशमलव के बाद इसका मतलब है डी सही जवाब हो जाएगा। आप सभी थोड़ा फास्ट कमेंट कीजिएगा, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की तो भैया लाइक कर दीजिएगा। एम द्रव्यमान की वस्तु का पृथ्वी की सतह पर भार क्या होगा? दोस्तों एम द्रव्यमान की वस्तु है तो पृथ्वी की सतह पर उसका द्रव्यमान कितना होगा? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, क्योंकि आपको पता है द्रव्यमान जो होता है वो स्मॉल जी के कारण होता है, गुरुत्वीय त्वरण के कारण होता है, ठीक ना। तो द्रव्यमान जो हो जाएगा वो आपका भार, और सॉरी भार जो होता है, भार और द्रव्यमान में थोड़ा अंतर होता है। भार आपका जो होता है वो होता है किसी वस्तु का पृथ्वी द्वारा जो खिंचाव बल होता है ना, वो आपका भार होता है।
और द्रव्यमान जो होता है ये आपका किसी वस्तु का स्पेशल वेट कितना है वो बताता है। द्रव्यमान जो होता है, मास जो होता है वो होता है किसी वस्तु का होता है। इसलिए भार इक्वल टू क्या होता है, एम जी होता है। भार इक्वल टू एम जी यानी कि द्रव्यमान गुना गुरुत्वीय त्वरण, इसलिए आपका बी सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक पदार्थ जो जलने पर बहुत ज़्यादा ऊष्मा उत्पन्न करता है क्या कहलाएगा? कोई पदार्थ को जला रहे हैं, ज़्यादा ऊष्मा उत्पन्न कर रहा है तो आप उसे क्या कहेंगे? दोस्तों अगर मान लीजिए लकड़ी को जलाएंगे तो कोई कोई लकड़ी ऐसा होता है जो काफ़ी धुआं देता है, जलता बहुत कम है, तो वो भी आपका ईंधन ही है। लेकिन दोस्तों ईंधन को बोलेंगे जब आपका होगा क्या कि सबसे ज़्यादा ऊष्मा देगा, कम कार्बन डाइऑक्साइड देगा, मतलब अच्छा ईंधन होगा, तो डी सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह के नीचे कार्बनिक पदार्थों के अपघटन के कारण जो ईंधन बनता है उसे आप क्या कहेंगे? यानी कि लाखों वर्षों करोड़ों वर्ष पूर्व जो है पृथ्वी के अंदर जो लकड़ी दब जाते हैं या फिर कह सकते हैं बहुत सारे ऐसे अपशिष्ट पदार्थ दब जाते हैं, या मानव या फिर कह सकते हैं कोई जीव जंतु ही दब जाते हैं, तो उस ईंधन को आप क्या बोलेंगे जो वर्षों बाद प्राप्त होता है? दोस्तों जीवाश्म ईंधन ऐसे को कहा जाता है। जो भी सी ले रहे हैं बिल्कुल सही जवाब होगा आपका। उत्तम प्रकार का कोयला क्या है? यानी कि सबसे उत्तम कोयला मतलब उत्तम क्वालिटी का कोयला क्या है? लिग्नाइट है, बिटुमिनस है, एंथ्रासाइट है या फिर पीट है। दोस्तों जो भी आप में से एंथ्रासाइट ले रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, हंड्रेड परसेंट। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन सभी क्वेश्चन को आपको कभी भूलना नहीं चाहिए। अगर आप आईटीआई पॉलिटेक्निक का भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो भी आप इस टाइप के क्वेश्चन को कभी भी नेगलेक्ट नहीं करें। आगे हैं, इनमें से क्रूड ऑयल से कौन प्राप्त होता है? इनमें से क्रूड ऑयल से क्या प्राप्त किया जा सकता है? पैराफिन वैक्स, संपीड़ित प्राकृतिक गैस, कोक या फिर चारकोल। दोस्तों पैराफिन वैक्स जो है प्राप्त किया जाता है क्रूड ऑयल से, ध्यान में रखिए, इन सब क्वेश्चन को रट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। केरोसिन का निर्माण होता है, केरोसिन का निर्माण होता है कोयला से, क्रूड ऑयल से, लकड़ी से या फिर सीएनजी से। आप सभी थोड़ा फास्ट कमेंट कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर लाइक नहीं करते हैं ना तो सोच लीजिए ठीक नहीं होगा। हाँ दोस्तों जो भी ले रहे हैं क्रूड ऑयल बिल्कुल सही जवाब होगा। केरोसिन का निर्माण जो होता है क्रूड ऑयल से ही होता है, बी सही जवाब होगा। जलाने पर इनमें से सबसे कम प्रदूषण होता है, किसको जलाएंगे तो सबसे कम प्रदूषण होगा? पेट्रोल, डीजल, कोयला, प्राकृतिक गैस।
दोस्तों आजकल हम लोग जो है सब कुछ छोड़ करके एक ही चीज़ यूज कर रहे हैं जिसमें कि बहुत ही कम प्रदूषण हो रही है, वो है आपका प्राकृतिक गैस, ठीक ना। डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है परमाणु बम आधारित है। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, नाभिकीय संलयन से, विखंडन से, जो भी कह दीजिए, परमाणु बम आधारित है। रासायनिक अभिक्रिया, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, परमाणु टक्कर। विखंडन में क्या होता है, टूटता है, मतलब कि एक भारी नाभिक क्या होता है, कई छोटे छोटे नाभिक में टूटता है। संलयन में क्या होता है, कई छोटे छोटे नाभिक मिलकर के एक भारी नाभिक बनाता है। तो दोस्तों यहाँ तो परमाणु बम है, परमाणु बम है और इसको नियंत्रित भी नहीं किया जाता है, इसलिए एकाएक फटता है और जोर की आवाज़ करता है और ढेर सारी ऊर्जा निकलती है। तो यहाँ पर विखंडन होती है, तो बी आपका सही जवाब होगा। आगे है दोस्तों, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी वर्ग दूरी समय के वर्ग के अनुत्क्रमानुपाती हो तो हम कह सकते हैं वस्तु, यानी अनुत्क्रमानुपाती मतलब हो गया समानुपाती हो, व्युत्क्रमानुपाती मतलब उल्टा, अनुत्क्रमानुपाती मतलब सीधा। तो यहाँ पर क्या होता है, तय की गई दूरी समानुपाती होता है समय के वर्ग के, ऐसा कहा गया है। डी समानुपाती टी स्क्वायर। तो शून्य वेग से चल रही है, अचर चाल से चल रही है, या त्वरण कह सकते हैं अचर है, या फिर वस्तु का वेग एक समान है, क्या कहेंगे दोस्तों। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसा कह सकते हैं, आप सभी पढ़े हुए एस इक्वल टू क्या होता है, U T plus half A T square होता है, ठीक ना, या जी टी स्क्वायर। तो ए टी स्क्वायर का यूज करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं त्वरण आपका ये हो गया ए और यहाँ पर टी स्क्वायर, तो एस तो टी स्क्वायर के समानुपाती है ही, लेकिन दोस्तों जब तक जो है वन बाय टू तो कांस्टेंट है ही, जब तक ए कांस्टेंट नहीं होगा तब तक जो है टी स्क्वायर के समानुपाती हो पाएगा, कभी भी नहीं हो पाएगा। इसलिए यहाँ पर ए को भी अचर होना पड़ेगा, कांस्टेंट होना पड़ेगा, तभी जो है डी जो है या फिर एस जो है समानुपाती हो पाएगा टी स्क्वायर के। तो ध्यान में रखिए इस बात को, समझ गए होंगे उम्मीद करता हूँ। त्वरण का ऐसा मात्रक क्या होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है आपका ग्रेविटेशन से। त्वरण का ऐसा मात्रक क्या होगा, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा बी। दाब प्रणोद तथा क्षेत्रफल में कौन सा संबंध सही है, काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, अगर आप पॉलिटेक्निक का भी तैयारी कर रहे हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। दाब प्रणोद तथा क्षेत्रफल में कौन सा रिलेशन है, दोस्तों आप सभी पढ़े होंगे, जब परिभाषा पढ़े होंगे तो वहीं पर आप लोगों को मिला होगा दाब इक्वल टू जो होता है प्रणोद बटे क्षेत्रफल होता है। दाब इक्वल टू क्या होता है? प्रणोद बटे क्षेत्रफल होता है। तो यहाँ पर आपका सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, आगे है किसी पदार्थ का अवक्षेपिक आपेक्षिक घनत्व बराबर होता है, किसके बराबर होगा? किसी पदार्थ का आपेक्षिक घनत्व बराबर है पदार्थ का घनत्व यानी कि परमाणिक पदार्थ का घनत्व, या फिर कह सकते हैं परमाणिक पदार्थ का घनत्व बट्टे है, ये बट्टे पदार्थ का घनत्व, किसी अन्य पदार्थ का घनत्व बट्टे पदार्थ का घनत्व, या फिर उपयुक्त में से कोई भी नहीं। दोस्तों आपेक्षिक घनत्व बराबर जो होता है पदार्थ का घनत्व घनत्व बटे परमाणिक पदार्थ का घनत्व, तो आपका ए सही जवाब होगा। ये सभी जो है फॉर्मूला है, आप सभी इनको याद कीजिए। पानी यानी कि जल के घनत्व का मान कितना होता है? जल के घनत्व का मान, तो दोस्तों एक लीटर जो हम लोग बोलते हैं वो कितने कितने एमएल का होता है? एक लीटर तो एक केजी तो नहीं होता है, एक लीटर होता है, यहाँ पर केजी लिया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, एक हजार केजी प्रति मीटर क्यूब, प्रति मीटर क्यूब, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है यानी कि कह सकते हैं एक मीटर लंबा, एक मीटर चौड़ा, एक मीटर ऊंचा, जो कभी लंबा चौड़ा ऊंचा एक मीटर होनी चाहिए, और उसमें जितना जल आ जाए ना वही आपका घनत्व हो जाएगा जल का। आगे है किसी ऊंचे भवन की छत से एक पत्थर को गिराया जाता है। एक ऊंचे भवन से क्या किया जाता है, एक पत्थर को गिराया जाता है। 40 मीटर नीचे गिरने पर उसकी चाल क्या होगी? जब 40 मीटर नीचे आ जाएगी तब चाल क्या होगी? तो दोस्तों आपको पता है V one, V two, V three इस तरह से जितना नीचे आएगा उतना स्पीड बढ़ते जाता है। इसका मतलब है पहले तो जीरो होगा, उसके बाद जो है वेग बढ़ा होगा। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, 40 मीटर नीचे गिरने पर उसका वेग क्या होगा? देखिए we square equal to क्या होता है, U square plus two G S. तो एस तो आपका यहाँ पर 40 है, या फिर टू जी एच भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा you square, बाद बाकी को सॉल्व कीजिए, आपका आ जाएगा we square equal to सात सौ चौरासी, कहने का मतलब 28 मीटर प्रति सेकेंड भी का वेग। आगे है जब एक पत्थर के टुकड़े को ऊपर की ओर फेंका जाता है तो वह 19.6 मीटर की ऊंचाई तक जाता है, उसके प्रारंभिक वेग का मान निकालिए। देखिए दोस्तों जब भी आप यूज कीजिए तो फर्स्ट टाइम क्या होता है, u का वैल्यू जीरो होता है, u का वैल्यू जीरो होता है। और यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि फेंका जाता है, तो जिस समय फेंकेंगे उस समय महत्तम वेग रहेगा, अब बाद में जो है जीरो होगा ना, तो बाद वाला वेग तो आपको निकालना ही है, तो प्रारंभिक सॉरी प्रारंभिक वेग निकालना है, तो प्रारंभिक वेग ही यहाँ पर महत्तम वेग हो जाएगा। तो यहाँ पर u को जीरो नहीं करना है, तो v square equal to U square minus two G H होता है, तो यू स्क्वायर का वैल्यू निकालना है, इसको दूसरे साइड ले जाइए, ठीक, दूसरे साइड ले जाइए तो v square plus two G H हो जाएगा। लेकिन we square का मान क्या होगा, लास्ट में तो जीरो हो जाएगा, अंत ऊपर जाएगा, जिस समय नीचे गिरेगा उस समय जीरो हो जाएगा, इसलिए U square two G H के बराबर होगा। अब जो है जी का वैल्यू 9.8 और एच का वैल्यू 19.6 रखिए और यू स्क्वायर का वैल्यू निकाल लीजिए। आगे है चार ओम के चार प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, एक दूसरे को इस तरह से जोड़ा जाता है, ठीक ना, इस तरह से जोड़ा जाता है। तो समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा, तो दोस्तों समतुल्य प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जो होता है चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार डायरेक्ट जुड़ जाता है, इसका मतलब सोलह ओम हो जाएगा। अगर यही समांतर में रहता तो one by four one by four one by four करते, इसका मतलब एक ओम हो जाता। जल जूल प्रति कूलम किसके बराबर होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, हमेशा के लिए इसे दिमाग में बैठा लीजिए। जूल प्रति कूलम किसका एसआई मात्रक होता है, नोट कर लीजिए, पेन निकालिए, हमेशा कॉपी पेन सामने में रखिए, उसके बाद इसे नोट कर लीजिए। वोल्ट जी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जूल प्रति कूलम वोल्ट बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो भी बी ले रहे हैं बिल्कुल सही जवाब होगा। आगे है, यदि 100 वाट वाले 10 बल्ब प्रतिदिन एक घंटे जलते हैं तो प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा के उपभोग का मान क्या होगा। प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा के उपभोग कितना करेंगे अगर 10 बल्ब जो है प्रतिदिन एक घंटा जलाते हैं, जो एक एक सौ वाट का है, क्या होगा फ्रेंड्स, इसका सही जवाब बताइए क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, जब एक वाट बिजली का यूज या फिर कह सकते हैं शक्ति का यूज एक घंटा तक की जाती है तो जो भी ऊर्जा होती है वह एक वाट के बराबर होती है। लेकिन यहाँ पर 100 वाट का यूज कर रहे हैं तो 100 गुना हो जाएगा। यहाँ पर एक घंटा तो यूज कर रहे हैं लेकिन 10 बल्ब यूज कर रहे हैं तो 10 गुना हो जाएगा। कहने का मतलब 1000 वाट हो जाएगा। विद्युत ऊर्जा कितना खपत हो रही है, 1000 वाट हो रही है। तो इस तरह से 1000 वाट यानी कि 1 किलो वाट घंटा हो जाएगा। कहने का मतलब आपका एक यूनिट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो है किलोवाट घंटा में बदलिएगा तो एक यूनिट में आ जाएगा। मेरे ख्याल से इसका सी होना चाहिए। आप इसका कमेंट करके बताइए कि क्या इसका जवाब होगा। यहाँ पर शायद हमसे गलती हो रही है या फिर किसी पता नहीं कि क्वेश्चन में गलत है कि क्या है, तो इसको हम बाद में चेक कर लेंगे। इसका कमेंट बॉक्स में आप सभी ज़रूर जो है कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। बी लिया है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। ए और बी दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा? दोस्तों जब भी श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो समतुल्य प्रतिरोध दोनों से ज़्यादा होगा। क्या होगा? दोनों से ज़्यादा, दोनों के योग के बराबर होगा। सी सही जवाब होगा। अगर यही समांतर क्रम में रहता तो दोनों मतलब कि अलग अलग जितना है उससे कम होता। आगे है रेडियो एक्टिव आइसोटोप ऐसी दर से विघटित होता है कि छियानवे मिनट के पश्चात उसकी प्रारंभिक मात्रा का केवल एक बटा आठ भाग शेष रह जाता है। तो अर्ध आयु जो कि आप पढ़े होंगे, आ, कह सकते हैं ट्वेल्थ में आप सभी पढ़े होंगे हाफ लाइफ पीरियड, ठीक ना। तो इसका जो आंसर लिया है आप सभी वैसे बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा, मतलब कि सॉल्व करके बताइएगा। यहाँ पर जो है सॉल्व हम नहीं कर पाएंगे और यहाँ पर किया हुआ भी नहीं है और इसमें टाइम भी लगेगा। तो इसका आंसर हम आपको बता देते हैं, बत्तीस मिनट लिया है, आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा। प्राथमिक रंग प्राइमरी कलर कौन से हैं? दोस्तों प्राइमरी कलर जो है इसे याद रखिए, जो कि कह सकते हैं वाइट कलर बनाता है वो है लाल हरा नीला, लाल हरा नीला प्राइमरी कलर में आते हैं। बाद बाकी जो भी है वो आपका सेकेंडरी कलर में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लोलक घड़ी पाँच घंटे बजाने में पाँच सेकेंड का समय लेती है, तो नौ घंटे बजाने में कितने समय का सेकेंड लगेगी? तो दोस्तों पाँच में जो है पाँच घंटे, तो दस घंटे में कितना दस सेकेंड लेना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो नौ ही है। तो दोस्तों जब भी एक राउंड लगाएगा दूसरा राउंड लगाएगा तो उतना ही समय लगाएगा, ठीक ना। तो नौ दस घंटे हो या फिर नौ घंटे हो तो समय क्या लगेगा, सेम लगेगा। तो यहाँ पर सी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली के हीटर में नाइक्रोम का इस्तेमाल किया जाता है, क्यों करते हैं? दोस्तों बहुत ही सिंपल लॉजिक है। नाइक्रोम की कुंडली का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि उसका प्रतिरोध अधिक होता है, जिसके कारण वो ज़्यादा गर्मी प्रदान करता है। उसके बाद दूसरा कारण ये है कि जितना ज़्यादा प्रतिरोध होगा उसका गलनांक भी उतना ज़्यादा रहेगा। तो यहाँ पर उस इस वजह से भी जो है नाइक्रोम का यूज किया जाता है। पाँच एम्पियर की धारा भी बर्दाश्त कर लेता है। तो यहाँ पर उपयुक्त में से सभी कारण हो जाएंगे, डी सही जवाब होगा। आगे है दोस्तों आज का आपका लास्ट क्वेश्चन, यहाँ पर कहा जा रहा है बार का, बार किसका मात्रक है? इसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है, बार किसका मात्रक है। दोस्तों आप लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है या फिर कह सकते हैं एक बहुत बड़ी सूचना है। दोस्तों वो बड़ी खबर ये है कि हम आप लोगों के लिए लॉकडाउन की स्थिति में ब्रेकिंग न्यूज़ लाना चाह रहे हैं, क्योंकि चैनल अभी चल नहीं रहा है और कोई भी अगर मान लीजिए कि स्टडी मटेरियल भी डालते हैं तो भी नहीं चलता है। ऐसे में चैनल बैठने की संभावना बढ़ रही है, इसलिए हम चैनल को बर्बाद करना नहीं चाहते हैं और आप लोगों के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ लाना चाह रहे हैं। तो ये न्यूज़ आपका मॉर्निंग में आएगी और आपका स्टडी जो है शाम में चलेगी, जो अभी चल रही है वो चलते ही रहेगी और जो भी होगा दिन भर की खबर होगी तो उसमें हम आप लोगों को अवगत कराते रहेंगे। जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ होगा उसको लेकर के हम आप लोगों के सामने आते रहेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी थोड़ा सपोर्ट कीजिए, तभी हम जो है इस न्यूज़ को ला पाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम बहुत बड़ा न्यूज़ रिपोर्टर हैं और आप लोगों के सामने जो है न्यूज़ ला रहे हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं सीखने का, आप लोगों के सामने अगर मान लीजिए कि कुछ बोल पाते हैं तो वो बहुत बड़ी बात है। तो आप सभी सपोर्ट कीजिए, आप भी खुद कर सकते हैं। तो ये कोई गलत बात नहीं है, किसी भी दृष्टिकोण से कोई गलत बात नहीं है। अगर हम कुछ करना चाहते हैं तो आप सभी सपोर्ट कीजिए, हम कर पाएंगे। अगर ऐसा लगता है हमको तो ज़रूर करेंगे। और जो आपका स्टडी चल रहा है ना, वो आपका चलता ही रहेगा, वो हमेशा आप लोगों का चलता रहेगा। जैसे कि हम आपको बताएं कि आपका यूनिक का 20 सेट करवा दिए हैं, एक्सेलेंट गैस पेपर समाप्त कर दिए हैं। उसके बाद जो है आपका स्पार्क पब्लिकेशन से 10 सेट क्लियर कर दिए हैं, आशीष का भी चल रहा है, स्पार्क का अभी जो है 16 सेट प्रैक्टिस और करवाएंगे, मैथमेटिक्स का सीरीज चल रहा है, रिजनिंग का कभी कभी सीरीज चल रहा है, तो वो सब आपका समय समय पर चलता ही रहेगा। तो लेकिन फ़िलहाल हम सोच रहे हैं कि आप लोगों के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ सुबह में लाए, तो आप सभी सपोर्ट कीजिएगा, देखिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आप लोगों को कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि नहीं केवल हमको जो है स्टडी ही चाहिए, नहीं हमको ब्रेकिंग भी चाहिए, नहीं आपका मर्जी है, आप चाहे ब्रेकिंग डालना तो ब्रेकिंग भी डाल सकते हैं। तो आप सभी कमेंट में कमेंट करके आप अपना राय ज़रूर दीजिएगा। अगर हम ब्रेकिंग नहीं डालेंगे ना तो चैनल बैठ जाएगा, चैनल बर्बाद हो जाएगा। ऐसे में बाद में भी अगर वीडियो डालेंगे स्टडी मटेरियल तो नहीं चलेगा। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, बात को थोड़ा समझिएगा और इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और इसका पीडीएफ Telegram से डाउनलोड कर लीजिएगा।